नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पे स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में कैसे किसी भी फाइल को पासवर्ड प्रोटेक्ट करते हैं, इसका पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
I got a funny feeling. I got a funny feeling.
तो दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हो, मैंने माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में एक टेबल को डिजाइन करके रखा है। इसी टेबल के ऊपर मैं पासवर्ड आपको सेव करके दिखाऊंगा। इसके लिए सबसे पहले आपको जाना है फाइल टैब में और यहाँ से आपको क्लिक करना है सेव एज ऑप्शन में। सेव एज में जाके क्लिक करना है। सेव एज में क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे आपको ब्राउज में क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ एक विंडो ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको अपना फाइल नेम टाइप करना है। तो मैं यहाँ पे अपने फाइल का नाम एम्प्लॉय डेटा दे दूंगा। देने के बाद यहाँ पे आपको सेव में क्लिक करने से पहले यहाँ पे देखिए, सेव के पहले यहाँ पे टूल्स नाम का एक ऑप्शन है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको क्लिक करना है जनरल ऑप्शंस में। इसमें क्लिक करेंगे। क्लिक करने के साथ ही एक विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगा, जहाँ पे देखिए दो पासवर्ड देने का जगह आपको यहाँ पे मिलेगा। सबसे पहला है पासवर्ड टू ओपन। यहाँ पे आप जो पासवर्ड डालेंगे उसको यूज़ करके आप फाइल को ओपन कर सकते हो। और अगर आप चाहते हैं कि कोई भी यूज़र आपके फाइल को ओपन कर ले लेकिन उसको एडिट ना कर पाए, तो आप यहाँ पे पासवर्ड टू मॉडिफाई यहाँ पे पासवर्ड को सेट कर सकते हो। इससे होगा कि जब भी आप इस फाइल को ओपन करेंगे उसके साथ ही आपको यहाँ पे मॉडिफाई का पासवर्ड भी देना होगा, तभी आप उस फाइल को ओपन करके मॉडिफाई कर सकोगे। दोस्तों, आपको यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देना है, आपको यहाँ पे जो पासवर्ड देना है वो थोड़ा ध्यान से देना होगा आपको, क्योंकि अगर आप इस पासवर्ड को भूल जाते हो या फिर आपका पासवर्ड गुम हो जाता है तो इस फाइल को आप कभी भी ओपन नहीं कर पाओगे। तो that is why आपको यहाँ पे जो पासवर्ड देना है वो थोड़ा ध्यान से आपको यहाँ पे डालना होगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे पासवर्ड टू ओपन में एक पासवर्ड डालूंगा और दूसरा जो है पासवर्ड टू मॉडिफाई वहाँ पे भी एक पासवर्ड को डाल दूंगा। इससे होगा कि जब भी आप इस फाइल को ओपन करेंगे, ओपन करने के साथ ही ओपन करने के लिए तो एक पासवर्ड आपको देना होगा ही, और जब आप उस पासवर्ड को देख के ओके करेंगे, ओके करने के साथ ही यहाँ पे आपको मॉडिफाई करने के लिए जो पासवर्ड मैंने यहाँ पे सेट किया है उसको भी आपको वहाँ पर देना होगा। अगर आप वहाँ पे पासवर्ड दे के फाइल को ओपन करते हैं तो ही आप उस फाइल को मॉडिफाई कर सकोगे। तो पासवर्ड सेट करने के बाद जस्ट एक बार आपको यहाँ पे ओके में आके क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही आपको यहाँ पे कंफर्म पासवर्ड का एक विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड देके जो पासवर्ड टू ओपन का पासवर्ड है वो आपको यहाँ पे डाल के जस्ट एक बार वेरीफाई कर लेना है। तो दोस्तों, मैं यहाँ पे अपना पासवर्ड को लिख के जस्ट एक बार ओके करेंगे। ओके करने के साथ ही वो पासवर्ड यहाँ पे कंफर्म हो चुका है। अब यहाँ पे आपको पासवर्ड टू मॉडिफाई का जो पासवर्ड है वो आपको यहाँ पे डाल के उसको भी कंफर्म कर लेना है। तो मैं यहाँ पे उस पासवर्ड को डालूंगा, जस्ट एक बार ओके करेंगे। ओके करने के साथ ही वो पासवर्ड जो है वो यहाँ पे सेट हो जाएगा।
अब आपको यहाँ पे अपना फाइल का लोकेशन चूज़ करना है, तो मैं यहाँ पे डेस्कटॉप पे चूज़ कर दूंगा। जस्ट एक बार सेव में आके क्लिक करेंगे, इसके साथ ही आपका फाइल जो है वो डेस्कटॉप में सेव हो जाएगा। अब मैं यहाँ पे इस फाइल को क्लोज कर दूंगा। क्लोज करने के बाद डेस्कटॉप में यहाँ पे आप देख सकते हो एम्प्लॉय डेटा नाम का मेरा फाइल जो है वो यहाँ पे सेव हो चुका है। जस्ट इसको डबल क्लिक करके ओपन करेंगे। यहाँ पे सबसे पहले देखिए पासवर्ड टू ओपन का जो पासवर्ड है वो आपको यहाँ पे देना होगा। तो दोस्तों मैं यहाँ पे अपना पासवर्ड को लिखूंगा। लिखने के बाद जस्ट एक बार ओके में आके क्लिक करेंगे। क्लिक करने के साथ ही दूसरा विंडो मतलब कि यहाँ पे मॉडिफाई करने का जो पासवर्ड है वो आपको यहाँ पे देना होगा। आप अगर चाहते हैं बिना पासवर्ड को देके भी आप इस फाइल को रीड ओनली मोड में भी ओपन कर सकते हो। यहाँ पे देखिए रीड ओनली नाम का एक बटन है जहाँ पे आप क्लिक करके भी इस फाइल को ओपन कर सकते हो। लेकिन अगर इस फाइल को रीड ओनली में आप ओपन करते हो तो इससे होगा कि आप अगर इस टेबल के किसी भी डेटा को अगर चेंज करना चाहते हो, मान लीजिए मैंने इस डेटा को यहाँ पे मॉडिफाई किया, जब भी मैं इस डेटा को सेव करने के लिए यहाँ पे सेव बटन में क्लिक करूंगा और क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे एक एरर मैसेज आपको दिखाएगा, we can't save employee data file because the file is read only. मतलब कि ये फाइल जो है वो रीड ओनली मोड में ओपन है, इसीलिए ये फाइल को आप सेव नहीं कर सकोगे। अगर आप यहाँ पे अपने फाइल के डेटा को मॉडिफाई करके सेव करना चाहते हो तो इसके लिए आपको मॉडिफाई वाला पासवर्ड देके फाइल को ओपन कर लेना है। तो मैं यहाँ पे इस फाइल को क्लोज कर दूंगा। क्लोज करने के बाद फिर से एम्प्लॉय डेटा फाइल को डेस्कटॉप में जाके ओपन करूंगा। तो यहाँ पे पासवर्ड टू ओपन में मैं पासवर्ड डालूंगा और एक बार ओके करेंगे। ओके करने के बाद मॉडिफाई वाला जो पासवर्ड है वो भी आपको यहाँ पे दे के एक बार ओके में क्लिक करना है। पासवर्ड डालने के बाद जस्ट ओके करेंगे। ओके करने के बाद यहाँ पे आप किसी भी डेटा को, मान लीजिए मैंने यहाँ पे इस डेटा को एडिट किया, एडिट करने के बाद जस्ट यहाँ पे आपको सेव बटन में जाके एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही देखिए यहाँ पे आपका जो डेटा है वो यहाँ पे सेव हो चुका है। अब मैं इस फाइल को एक बार क्लोज करके फिर से एक बार ओपन करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए सबसे पहला पासवर्ड, पासवर्ड टू ओपन का, दूसरा मॉडिफाई का पासवर्ड देके जस्ट एक बार ओके में आके क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए अपना जो फाइल है, जो डेटा मैंने यहाँ पे एडिट किया था वो डेटा यहाँ पे सेव हो चुका है।